गुड इवनिंग छात्रों, मैं आपका व्यावसायिक शिक्षक दीपक सिंह और साथ ही साथ मैं आपका दोस्त भी हूँ और रेडियो और रंगीन टेलीविज़न कक्षा ग्यारह में। और आइए इस पर एक बार फिर से हम लोग चर्चा कर लेते हैं। 2018 से तो कर ही रहे हैं, पुराने वीडियोज़ हैं ही भी, लेकिन अब थोड़ा सा एक नए तरीके से करने की कोशिश करते हैं। तो इसके अंदर देखते हैं हमें क्या पढ़ना है, तो उसके परिप्रेक्ष्य में आइए हम इसको देखते हैं कि क्या इसके अंदर हमें जानना है। तो ये आपका यहाँ से शुरू होता है। इस पेपर का नाम आपका देखिए यहाँ से आपका शुरू होता है। ये आपका अगर देखिए इसको तो ये रेडियो और रंगीन टेलीविज़न कक्षा ग्यारह के लिए ये प्रथम प्रश्न पत्र भी वही है, तो वही आपका कक्षा बारह में भी रहेगा। यही नाम तरंग गति एवं ध्वनि का सिद्धांत, जिसमें आप अनुप्रस्थ तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, लाप्लास का संशोधन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और परावर्तन अपवर्तन जो है तरंगों का, ये तीन चैप्टर मूल रूप से हैं और एक चैप्टर इसमें जुड़ जाता है व्यावसायिक उपकरण का। दूसरा पेपर है आपका विद्युत और चुंबक का, ये भी हाई स्कूल से रिलेटेड है। और सरल परिपथ देखिए विद्युत में दो चैप्टर हैं और चुंबक में भी दो चैप्टर हैं। और अगर हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ चलें तो पेपर की तरफ, तो तीसरा देखिए यहाँ चुंबकत्व जो है, यहाँ एक आप उसमें रह जाता है, वही जिसमें चुंबक के गुण हो वो चुंबक और ना ही हो तो आ, लकड़ी है तो अनुचुंबक और अर्धचालक, इसके अंदर आपको अर्धचालक पढ़ाने का कोशिश की गई है। आगे आपको समझ में आएगा तीसरे पेपर में। देखिए परमाणु की संरचना, वायर एवं स्विच, प्रतिरोध, इंडक्टर, इंडक्टेंस, ट्रांसफार्मर और इलेक्ट्रॉनिक्स में जैसे रेजिस्टेंस मैं आपको क्लास में बना के दिखाता हूँ तो उस तरह का प्रयुक्त चिन्ह। और चौथा प्रश्न पत्र आपका ट्रांजिस्टर और ट्रांजिस्टर रेडियो। ट्रांजिस्टर अलग चीज़ है, ये ट्रांजिस्टर आपका एलईडी बल्ब में भी लगा रहता है, और ट्रांजिस्टर रेडियो अलग चीज़ है। इसका ब्लॉक डायग्राम किस तरह से आपका आ, साउंड जो है इलेक्ट्रॉनिक में बन के और फिर साउंड में बनता है, तो वो ट्रांजिस्टर रेडियो में है। और पांचवा पेपर आपका जो है श्वेत शाम रंगीन टीवी, ब्लैक एंड वाइट तथा रंगीन टीवी है। इसका फीडर लाइन, इसके अंदर एंटीना और सीआरओ के बारे में आपको जानकारी भी दी जाएगी। और पहला पेपर जिस तरह से देखा जाए तो तरंग गति है और तरंग गति एवं ध्वनि का सिद्धांत, इसके अंदर व्यवसायिक परिचय, हथियार, औजार और तीन चैप्टर यांत्रिक तरंग मतलब वही मैकेनिकल तरंग, उसी में प्रोग्रामिंग मैंने पढ़ाया भी है तरंग का आपका, और तरंगों का परावर्तन और अपवर्तन।
और उसके बाद इसमें अगर पहले चैप्टर में आए हम तो देखें वही व्यावसायिक परिचय और हाथ के औजार। तो इलेक्ट्रॉनिक्स इसमें पूछता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है, तो विज्ञान अथवा इंजीनियरिंग की वह शाखा जिसमें निर्वात अथवा अर्धचालक में, निर्वात या अर्धचालक में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह का अध्ययन किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स कहलाती है। सीधे सीधे एक लाइन में आपका आविष्कार। और ये आज की डेट में सब लोग इलेक्ट्रॉनिक्स पर निर्भर हैं, हम खुद मोबाइल पर निर्भर हैं। और इसमें जब आदमी को कभी बिजली का झटका लग जाता है तो इस तरह से उसको कृत्रिम श्वास दी जाती है। एक नीचे ये तकिया रख के और सर को ऊपर उठाने वाला। दूसरी विधि ये अच्छी विधि मानी जाती है, पहली विधि पुरानी है। और उसके बाद इसके अंदर आपको आग का वर्गीकरण कैसे आप करेंगे, क्योंकि चार तरह की आग होती है। पहला तो ज्वलनशील पदार्थ से, जैसे लकड़ी, कपड़ा, कागज़ से। और दूसरा जो है ज्वलनशील पदार्थ जैसे तेल, वार्निश से। और तीसरा आप जो है वैद्युत सर्किट से। और चौथा आपका जो खनिज पदार्थ में आपके मैग्नीशियम, जिंक और ये सब में पोटेशियम में आग लग जाए। तो आग का वर्गीकरण चार प्रकार से किया जाता है, क्योंकि आग भी लग सकती है आपकी फैक्ट्री में। और उसके बाद जो इलेक्ट्रॉनिक्स के टूल टेकल हैं, जो टूल्स यूज की जाते हैं, वो आप देख ही सकते हैं कि टाइटन आरी इसे कहेंगे आप, और राइस फाइल, फाइल भी होती है, रेती जिसे आप बोलते हैं आ, आसान भाषा में, तो उसकी रेती होती है, राउंड फाइल करके, हाफ राउंड फाइल, फीता होता है, ये भी इलेक्ट्रॉनिक्स का एक हथियार है। आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पे जाके इस चीज़ को देख भी सकते हैं, क्योंकि सबके पास तो नहीं होगा, लेकिन अगर अच्छी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान है तो hand drill machine, water tripper, ये जा कैंची की है, और ये आपका जो है साइड कटिंग प्लायर, निपर, इस तरह के आ, अगला हेक्सा आरी इसमें भी है। तो कई तरह की आरियाँ हैं, और इसमें भी देखिए कैंची है और हेक्सा आरी है लकड़ी काटने के लिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम में लकड़ी का भी यूज़ होता है, तो वहाँ पर इसकी भी ज़रूरत पड़ती है। और फिर उसके बाद हेक्सा मतलब ये ड्रिल मशीन, ये सब, और ये बेंच वाइज पाइप, यहाँ पर आप कोई भी चीज़ रख के उसको रगड़ के उसको ठीक कर सकते हैं, बेंच वाइज पाइप इसको बोलते हैं। ये आप अक्सर देख मिल जाएगा आपको देखने को दुकान पे। और स्क्रीनशॉट आप लेके इसका चाहें तो इसके बारे में भी पढ़ सकते हैं। और मैं चलने की कोशिश धीरे धीरे कर रहा हूँ, आपको मौका दूंगा एक बार। और देखिए ये छोटे क्वेश्चन इसी तरह से ईसीजी एक उपकरण है इलेक्ट्रॉनिक का, इलेक्ट्रॉन का प्रभाव संभव है, संभव है निर्वात में ही है। और किस प्रकार की आग लगने से पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए, बिजली की, बिजली का आग लगे तो उसमें पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और यदि कोई इलेक्ट्रिक शॉक लगने से बेहोश हो गया है तो प्राथमिक उपचार आप उसको कृत्रिम श्वास ही देंगे। और उसके बाद जो औजारों के ऊपर हैंडल लगे होते हैं वो पूर्ण रूप से इंसुलेटेड होने चाहिए, लकड़ी के, जैसे घर में लकड़ी का लगा रहता है पेचकस वगैरह में, और उसमें भी और लकड़ी के हर जगह लगे रहने चाहिए। और विद्युत सप्लाई 220 वोल्ट है तो 50 हर्ट्ज आपकी आवृत्ति होती है। मैं क्लास में लूँगा इसको, आवृत्ति चैप्टर को। और दो दो नंबर के सवाल इस तरह से पूछे जा सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक से आप क्या समझते हैं, अर्थिंग से आप क्या समझते हैं। अर्थिंग मतलब एक तरह से हर घर में अर्थिंग होती है, नमक कोयला आप डाल के अर्थिंग करते हैं। और देखिए पाँच शब्द और पाँच लाइन में और दस लाइन में आपको उत्तर देना है और टिक मार्क में तो सिर्फ टिक लगाना है। यही करते हुए हमको आगे बढ़ना है। और इसमें इस चैप्टर में आप इसका स्क्रीनशॉट भी आप आराम से हर पेज का ले सकते हैं। मैं आपको धीरे-धीरे इस पेज को रोल कर देता हूँ एक बार, ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अपने पास इसको रखें। और इसमें आग का वर्गीकरण क्या होता है, कृत्रिम श्वास कब दी जाती है, इलेक्ट्रॉनिक का महत्व क्या है, अर्थिंग से आप क्या समझते हैं, और व्यावसायिक हथियार परिचय आपका क्या है, ये सब चीज़ें हैं। और ये इसमें तो मैंने आपको बता ही दिया कि आपका सिलेबस है पाँचों पेपर का। तो ये आपका तरंग और ध्वनि गति में हम अब दूसरे पेपर में जाएंगे। थोड़ा वीडियो लंबा होगा छात्रों, लेकिन अब आपके लिए यही एक बढ़िया रास्ता है कि क्लास में भी और वीडियो में भी आप इसको आराम से सुन सकते हैं, समझ सकते हैं, कमेंट दे सकते हैं। और लाइक सब्सक्राइब अगर अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर लें, आपको हमेशा इसके ऊपर वीडियोस मिलते रहेंगे। मैं कक्षा ग्यारह का रेडियो टीवी भी लेके चलूँगा और साथ ही साथ सामान्य आधारित विषय को भी। तो सामान्य आधारित विषय का भी आज एक पेपर लूँगा और आज एक पेपर आपका हो ही गया। ये व्यावसायिक परिचय भी हमने आपको दिया है। तरंग और ध्वनि पर तो मैं आपको वीडियो दे चुका हूँ और इसमें भी आपको बुक से भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। मेनी मेनी thanks छात्रों।